अगर प्राइस जो है वोटर का वो स्कार्सिटी को रिफ्लेक्ट करें फार्मर विल कल्टिवेट क्रॉप सुटिबल टू दर रिजन जो फार्मस होंगे वो उस क्रॉप को लगाएंगे जो उस एरिया में लगने चाहिए तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं जो आपके हरियाना और पंजाब का जो छेत्र है जो राइस की कल्टिवेशन करता है जहां पे ग्राउंड वोटर को यूज करते हैं वो कल्टिवे कि जो क्रॉप वहां पर लगाई जा सकती है उसे लगाएं इससे ग्राउंड वोटर का लोस नहीं होगा और जो बैड इफेक्ट दिखने को मिल रहे हैं कि कुछ रेडियो एक्टिव नजर आ रहे हैं पानी के अंदर ग्राउंड वोटर जादा यूज करने की कारण वो भी क होगे और काफी other environmental problems solve हो पाएंगी तो इसे आप answer writing में यूज कर सकते हैं इस passage को and second एक line है subsidy provide an incentive for wasteful use of resources कि जो subsidy government provide करती है वो wasteful का कारण बनती है resources का तो ये भी आप याद रख सकते हैं आपने मेंस के लिए thank you for watching this video and giving a time